हमारे बच्चे ने हमको बताया कि अब्बा जी बाहर बहुत सारे लोग आ गए हैं और उनके हाथ में हथियार हैं। तो मैंने कहा बेटे तुम जल्दी से जल्दी अपने कमरों में शिफ्ट हो जाओ, और इधर उधर से जो है सारे बच्चों को इकट्ठा किया हमने और हम सब जो है अपने कमरों में बंद हो गए। उसके बाद में बाहर गाड़ियां खड़ी थी, मोटरसाइकिल खड़ी थी और जो सामान खड़ा हुआ था सब पे उन्होंने अटैक करना शुरू किया। धड़ाधड़ धड़ाधड़ बहुत तेज आवाज़ आ रही थी और हम अपने खुदा से दुआ कर रहे थे अल्लाह हमारी जान की हिफाजत फरमा। उसके बाद में फिर वो मस्जिद पर चढ़ गए। फिर मस्जिद पर जाकर कहने उन्होंने बहुत ज़बरदस्त अटैक किया है, नारे लगाए हैं जय श्री राम जय श्री राम। तो फिर वहाँ उन्होंने तोड़ फोड़ शुरू करी, मस्जिद के दरवाजे तोड़ दिए, मस्जिद के कुरान शरीफ की अलमारियाँ गिरा दी और मिंबर तोड़ दिया।
कितने सालों से इस मस्जिद में आप हो?
जी मैं, मेरे फादर थे अब से पहले ना नाइन्टी टू में फादर का इंतकाल हो गया, बानवे में, वो वो चौरानवे में। उसके बाद में फिर यहाँ के इमामत की जिम्मेदारी मेरे ऊपर आई, तो मैं उसी वक्त से इमामत यहाँ पर कर रहा हूँ। हमारी फैमिलीज, हमारे भाई वगैरह सब वहीं रहते हैं हम लोग।
तीस चालीस साल हम कह सकते हैं।
जी जी हाँ।
कभी ऐसा माहौल?
कभी इससे पहले हालात तो कभी आते रहे, और बानवे के हालात भी आए और कोरोना के हालात भी आए, उससे पहले भी हालात आए, कभी ऐसा नहीं हुआ। हमारे अपने अड़ोस पड़ोस वालों से सबसे अच्छे ताल्लुकात हैं।
जो सिख समुदाय के लोग आप लोगों को आके बचाए, उसके बारे में अगर आप एक बार बताएं।
देखो सिख समुदाय तो एक राब्ते में हमसे रहे बराबर, वो वो वहाँ पर महल्ला है सिखों का, तो वो राब्ते में थे कि किसी तरह की कोई परेशानी हो, कोई आपको आपत्ति हो, कोई बताइए हमें। तो हमने कहा अभी तक तो कुछ है नहीं। तो फिर उन्होंने कहा अगर कोई हो तो हमें आप बताइएगा, सहयोग करेंगे हम आपका। तो मैंने कहा हाँ ठीक है बताएंगे। तो वो बेचारे आ रहे थे, बराबर जा रहे थे सिख समुदाय के लोग। और उसके बाद में और भी पड़ोसी थे हमारे, वो भी आ रहे थे। ऐसी कोई
हमने देखा कि लगातार लोग इस मस्जिद में पानी भी लेने के लिए।
हाँ, मैंने लोगों के लिए सेवा के तौर पे पानी लगा रखा है, मस्जिद का पानी, कि सब लोग हमारे पड़ोस के गैर मुस्लिम हैं, वो पानी लेके जाते हैं, सबसे अच्छे ताल्लुकात है। कभी किसी पड़ोसी से कोई लड़ाई झगड़ा, यानी इस मस्जिद का कभी इतिहास नहीं है कि यहाँ से कभी कोई आवाज़ गई हो इस तरह की लड़ाई की। हम हर साल ईद के मौके पे जब भी कोई आता मोहब्बत का मैसेज देते हैं, मोहब्बत का पैगाम देते हैं, सब पड़ोसियों से मिलजुल के रहते हैं। ये अचानक ही पहली दफ़ा ऐसा हुआ है हमारे साथ में।
जो लोग आए थे क्या वो यहाँ से थे, बाहर के थे, आप आइडेंटिफाई कर पाए?
देखिए हम तो अपनी जान को बचाने में लग गए, हमारे कानों में सिर्फ इतनी आवाज़ आ रही है कि कि बाहर के लोग भी थे उनमें, और हमें किसी के बारे में कोई चेहरा या कोई नाम हमारे अभी तक कोई सामने नहीं आया है।
मौलाना जी, उस वक्त आपके साथ बहुत छोटे छोटे बच्चे भी मौजूद थे।
जी जी हाँ, मेरे साथ में यहाँ पर जो है स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, मदरसा है यहाँ, तो वो हमने सुबह के वक्त में छुट्टी कर दी थी, सबको घर पहुँचा दिया था।
उनके माँ बापों को बुला के सब अपने अपने घर से, पाँच छह बच्चे हमारे साथ में रह गए थे जिनके माँ बाप नहीं आए, उनको हम यहाँ अपने साथ लेकर आए हैं और यहाँ से फिर हमने उनको अपने घर पर ट्रांसफर कर दिया है। वो सेपरेट अपने घर पहुंच गए हैं।
पुलिस आने में देरी की थी?
पुलिस आने में देखिए, पुलिस को तो पहले से हमने इत्तला दी थी कि भाई इस तरह से मीटिंग हो रही है, माहौल बन रहा है। पड़ोस वालों ने भी दी, दो लड़के आए थे वहां से हमारे पड़ोस में से, वो पुलिस के सामने उन्होंने बोला कि मीटिंग हो रही है, पंचायत हो रही है, मस्जिद पे हमला होगा। तो उन्होंने कहा अरे कोई ऐसी बात नहीं है। तो उसके बावजूद फिर ये सामने आ गई थी बात, तो हमें भी डर लगने, हमने कहा कोई फोर्स और बुला लीजिए, तो कुछ पुलिस वाले और आ गए थे उसके बाद। लेकिन जिस वक्त उन्होंने हमला किया और पुलिस वालों ने दो बंदों को पिटाई भी करी थी वहां पर, जब कम लोग थे वो उनको भगा दिया था वहां। उसके बाद में ये इकट्ठा जो जत्था होकर जमा होकर ये लोग आए हैं।
पंचायत अगर हो रहे थे मौलाना जी तो तो हम कह सकते हैं कि आसपास के ही लोग थे।
अब मैं क्या बताऊं जी, मुझे तो सिर्फ इतनी इत्तला है कि कोई मीटिंग वगैरह हो रही थी, कोई पंचायत, लेकिन उस पंचायत के बारे में फिर खबर ये मिली कि वो तो किसी दूसरी मैटर की पंचायत हो रही है। तो हम उससे सुन करके नहीं शांत हो गए, चलो अपने किसी मैटर की हो रही होगी, हमें ये पता नहीं था। लेकिन फिर बाद में फिर खबर मिली कि कुछ लोग इधर उधर दिखाई दे रहे हैं, उनके हाथ में लाठी डंडे भी हैं। हमें उस वक्त भी जो है थोड़ा सा यकीन नहीं आया। तो उसी दरमियान में ये कुल अटैक करने से आधे पौने घंटे पहले की बातें हैं।
मौलाना जी, क्योंकि Nuh में हालात बहुत ही ज्यादा खराब हो चुका है, सिर्फ Nuh क्यों, हरियाणा की कई ऐसे जगहों में अभी भी आगजनी की खबर आ रही है। ऐसे वक्त आप एक मुसलमान हो और आप लोगों के मतलब बचाने के लिए एक सिख समुदाय आए, ये जो कहानी है, क्या आपको लगता है इस कहानी से लोगों को सीख लेके इस आग को रोकना चाहिए?
देखिए जी, मैं तो ये कहूँगा कि जहाँ पर भी मैं एक मस्जिद का इमाम हूँ, बड़ी मस्जिद का इमाम, मैं तो सबके लिए मैसेज दूंगा कि मोहब्बत और अखलाक एक ऐसी चीज़ है, इंसानियत हमारे सामने किसी भी बिरादरी का, किसी भी कौम का, किसी भी मजहब का, किसी फर्द पे या किसी इंसान पे मुसीबत आ रही है तो हम सबका फर्ज बनता है कि हम उसकी जान बचाएं, उसका माल बचाएं, उसकी जान की रक्षा करें। हमारा मैसेज ये है, जिस तरह से कि लोगों ने हमें दिखाया, सिखवा सिखों ने भी दिखाया, औरों ने भी दिखाया, तो हम सबके लिए मैसेज दे रहे हैं, जहां भी कोई शरणार्थी लोग इस तरह की हरकत कर रहे हैं तो वहां के मकामी लोगों को चाहिए, जो वहां के रहने वाले लोकल्स लोग हैं, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे किसी भी, एक दूसरे की हिफाजत करें, एक दूसरे की रक्षा करें। इसी में मुल्क की भलाई है और इसी में हम सब की भलाई है। वरना अगर हम ये सोच कर कहनी कि एक फिरके को टारगेट करना है तो इससे मुल्क नहीं चलेगा, मुल्क में तबाही आएगी, बर्बादी आएगी और मुल्क तरक्की नहीं करेगा।